दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास Redmi 9 Activ है या कोई और मॉडल है Redmi का, तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन ड्रॉअर में डेटा यूसेज कैसे शो कर सकते हैं। ये आपका नोटिफिकेशन ड्रॉअर आ जाता है, कंट्रोल सेंटर आ जाता है, तो यहाँ पे आपको डेटा यूसेज का ऑप्शन देखने को मिलता है कि आपने आज कितना यूज़ किया, कितना बचा है, ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पे ये सेट करने के लिए आप यहाँ पे सबसे पहले ये पुराने वाला कंट्रोल सेंटर लगाएंगे, ठीक है, पुराने वाले कंट्रोल सेंटर में दिखेगा। तो इसके लिए आप यहाँ पे सेटिंग पे जाएंगे पुराने वाले कंट्रोल सेंटर के लिए सबसे पहले, और डिस्प्ले वाला ऑप्शन है, इस पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे, control centre and notification shade पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद ये जो न्यू यूज़ कंट्रोल सेंटर है ना, ये वाला, तो इस पे तो आपको शो नहीं करता है डेटा यूसेज, देख सकते हैं, आपको इसको बंद रखना है, तो यहाँ पे आपको शो होगा, देख सकते हैं ये रहा, ठीक है। तो ये तो आपको बंद रखना है। अब यहाँ पे हम चले जाएंगे डेटा यूसेज पे, आप चले जाएंगे सिक्योरिटी पे, डेटा यूसेज का ऑप्शन है, आप इस पे चले जाएंगे। अब यहाँ पे आपको डेटा रिस्ट्रिक्शन और डेटा यूसेज स्टेटस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कि कौन सा एप्लीकेशन ज़्यादा डेटा यूज़ कर रहा है, उसको आप यहाँ बैकग्राउंड वगैरह में ऑन ऑफ कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग नेटवर्क दे सकते हैं, ठीक है। और फिलहाल के लिए हमें इस पर क्लिक करना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे डेटा यूसेज नोटिफिकेशन का ऑप्शन है ना, ये आपका ऑन रहना चाहिए। अगर ये ऑफ रहेगा तो देख, देख सकते हैं कि यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, और आप जैसे ही ऑन करेंगे तो यहाँ पे आपको शो होने लग जाएगा इस टाइप से, ठीक है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे डेटा यूसेज शो कर सकते हैं और इधर से आप नेटवर्क शो कर सकते हैं, यहाँ पे इंटरनेट की स्पीड यहाँ पे जो दे रहा है। आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।